तो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि क्या आप meteor 350 में silencer change करवा सकते हैं एंड अगर करवा सकते हैं तो वो कौन से साइलेंसर हैं जो आप इसे इसमें इंस्टॉल करवा पाएंगे इस बाइक में। तो सबसे पहले अपना इंट्रो दे दूं। Hello guys, मेरा नाम अमन एंड आप देख रहे हैं Rajawat vlogs YouTube channel. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
तो वीडियो के स्टार्टिंग में आपका ये डाउट क्लियर कर दूं कि अगर आप लोग सोच रहे हैं कि क्या हम इसमें डॉल्फिन साइलेंसर या फिर शॉर्ट बॉर्डर साइलेंसर या फिर कोबरा साइलेंसर इंस्टॉल करा सकते हैं, तो, तो अब आप इसमें आफ्टर मार्केट साइलेंसर इंस्टॉल नहीं करा पाएंगे क्योंकि इसका बैंड पाइप बहुत ज़्यादा लंबा है अगर कंपेयर करें क्लासिक 350 एंड बुलेट 350 से। एंड इस वजह से इसमें एक ही बोल्ट दिया हुआ है साइलेंसर को कनेक्ट करने के लिए एंड हमें दो पॉइंट चाहिए होते हैं। जितने भी आफ्टर मार्केट साइलेंसर आते हैं उन्हें कनेक्ट करने के लिए दो पॉइंट चाहिए होते हैं। तो ये जितने भी आफ्टर मार्केट साइलेंसर है इन्हें आप meteor 350 में इंस्टॉल भी किसी भी वेरिएंट में नहीं करा पाएंगे। तो अब बारी आती है कि इसमें हम कौन कौन से साइलेंसर जो है इंस्टॉल करा पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको बताता हूँ नंबर वन साइलेंसर की। तो रॉयल एनफील्ड का खुद का साइलेंसर आप इसमें इंस्टॉल करा सकते हैं जिसमें ना कोई चालान होगा एंड एक डिसेंट साउंड सुनने को मिलेगी। तो सबसे पहला है स्ट्रेट साइलेंसर जिसकी कॉस्टिंग हमें अराउंड पड़ती है three thousand four hundred fifty rupees की एंड इसमें हमें टू कलर वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं एंड रॉयल एनफील्ड की बैजिंग भी देखने को मिल जाती है। तो चलिए अब आपको इसका साउंड सुना देता हूँ, उसके बाद बढ़ते हैं सेकंड साइलेंसर की तरफ। तो चलिए अब बात करते हैं सेकंड साइलेंसर की जो कि है टेपर्ड साइलेंसर एंड इसकी कॉस्टिंग भी हमें three thousand four hundred fifty rupees की मिल जाती है। एंड कलर ऑप्शन की बात करूँ तो इसमें हमें टू कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। चलिए इसका साउंड आपको सुना देता हूँ। एंड इन साइलेंसर को आप अपने नियरेस्ट रॉयल एनफील्ड पे जाके परचेस कर सकते हैं एंड फिटिंग्स जो है इंस्टॉलेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको install one hour to two hour के बीच में आपको इंस्टॉल करके मिल जाएंगे। एंड जो हमारे आफ्टर मार्केट साइलेंसर होते हैं वो खाली bullet 350 and Royal Enfield Classic 350 में ही इंस्टॉल हो पाएंगे। meteor 350 में हमारा जो पंजाबी साइलेंसर आता है, हमारा कोबरा साइलेंसर आता है, डॉल्फिन प्रीमियम आता है, ऐसा कोई भी आफ्टर मार्केट का साइलेंसर इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। बस यही एक कमी है। एंड इस कमी को दूर करने के लिए रॉयल एनफील्ड ने खुद के ब्रांड के साइलेंसर प्रोवाइड कराए हैं जिनकी साउंड तो आपको कम मिलेगी बट उनका बेस जो है अच्छा है। तो यही थे दो साइलेंसर जिन्हें आप इंस्टॉल करा सकते हैं meteor 350 में। एंड उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए ताकि जब मैं ऐसे लेटेस्ट लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।